हेलो फ्रेंज कैसे हैं आप सब मेरे नामे दीपक चाहरस्या और आप सभी का हमारे सीटूप चाहल पर स्वागत है तो दोस्तों आइफोन 13 पे एक और अपडेट आज चुका है सब्सक्राइबर जो है वो कंप्लीट कर लें यहां पर इस पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था आएवस 17.1 पॉब्लिक बीटा जो अपडेट है वो बहुत अच्छा चल रहा है और यहां पर आएवस 17.2 पॉब्लिक बीटा जो है वो आपको वन आ चुका है जिसका जो साइज है वो है 6.07 जीबी का काफी बड़ा अपडेट है यह और यहां पर जो चीज़े लिखी हुए है वो आप लोग पहले पढ़ लिजिए आएवस बीटा गिवज यू एन अर्ली प्रिवेज आपकमी अप्स फीचर और टेक्नोलोजीज प्लीज बैक अप यूर जीबी का है और अपडेट से पहले जो अपडेट था है आएवस 17.1 जिसका बिल नमबर था 21B74 और यहां पर आप लोग देख लीज अपडेट से पहले इस फोन में जो अवेलबल स्पेस था वो था 60.91 जीबी का और अपडेट से पहले इस में जो मॉडम फर्मवेर था वो अपडेट के पहले इस फोन में जो बैटरी हेल थी वो थी 91 परसेंट और यहां पर गया इस फोन को अपडेट कर लिया है मैंने जिसका बिल नमबर नया आ चुका है वो है 21C5029 जीब और यहां पर गयाज अब बात करते हैं अवेलेबल स्पेस की तो वह 59.02 जीबी का तो करी यहां पर हमें दो प्राबलम तो पहले fix होती भी नेजर आ गई है एक तो जो है connectivity से रिलेटर जो प्राबलम थी काफी लोगों की फोन में एरड्रॉप नहीं चल रहा था तो वह प्राबलम जो है अपने यहां पर fix कर दिए नए modern firmware के जरीए और दूसरी चीज़ यहां पर available space इसमें देखने को मिल गया था गाईज बैटरी हल्थ में कोई भी फरक नहीं है 91% हल्थ पहले भी थी और अभी भी थी तो ये तो होगे गाईज जो है common सी बाते हैं आप बात करते हैं main चीजों की कि क्या क्या हमें नया देखने को मिलता है तो सबसे पहला plus point आप लोग ये देख लीजिए यहाँ पर कुछ आपको नय अलग तरीके के widgets देखने को मिल रहे होंगे यह clock का widget अब यहाँ पर कितना time हुआ है guys क्या आप बता सकते हैं कुछ भी idea नहीं लग रहा ना तो यहाँ पर एक ये bug भी है और यह यह नया चीज भी है कि आपको clock का एक नया widget देखने को मिलता है बट यहाँ पर यह जो widget है हो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है जो आप proof के साब सामने जो है देख सकते हो 10 बच कर 28 मिनट हो रहा है यहाँ पर 10 बच कर 28 मिनट होना चाहिए बट वो नहीं है तो यह एक तरीके का bug है हो सकता है अपल जो है यह next update में यह problem को fix कर दे यहाँ पर और भी नहीं नहीं विजट्स हैं जैसे कि आप लोग जो है weather का देख सकते हो यहाँ पर weather है यहाँ पर पूरा detail आपको weather की मिल जाएगी क्या कुछ wind चल रहे है ने QI, UVI जो भी यह सब चीजे weather से related वो पूरी की पूरी information आपको जो है widget में देखने को यहाँ पर front में मिल जाएगी तीसरी चीज़ गाईज यहाँ पर आप लोग यह देखिए यहाँ पर जो है यह आपको battery health देख रहे है 97% बैटरी health नहीं बैटरी है जो अपनी phone में भी stamp है 97% तो यहाँ पर अभी थोड़ी दर पहले क्या था 97% के साथ-साथ यहाँ पर दो dot भी थे जो के भी वो गायब हो चुके हैं हो सकता आप लोगों ने experience किया हो अगर आपने इसको update किया होगा तो यहाँ पर अभी भी थे बटो गायब हो चुके हैं तो यहाँ पर यह bug भी है इसमें भी है और इसमें भी है तो यह देखते हैं कब apple इस चीज को fix करता है अब बात करते हैं सबसे बड़ी और main चीज की जो यहाँ पर apple ने रिलीज किया है चलिए आपको चेक आउट कराते हैं और इसका बहुत लोग पहले से बहुत ही काफी time से वेट कर रहे थे तो यहाँ पर आप लोग यह देखिए आपको contact key verification का जो option है finally वापस आ चुका है और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत ही काम का है काफी लोगों के लिए और काफी लोगों के लिए बिल्कुल भी useless जैसे मेरे किसी काम का नहीं है तो इसके बारे में जानना है आपको पता होगा कि आपके phone में कोई messages वगरा करा तो आपके पस notification आएगा इससे related है message वगरा से related है थोड़ा privacy को जो है और improve किया गया है यहाँ पर बात करेंगा इस और चीजों की नया क्या तो apple music में आपको जो है नया मिल जाता है वही नया जो है आपको banner वगरा और आपको नया suggestions अच्छे च्छे वो सब मिल जाता जो की बहुत ही कम काम के है यहाँ पर आप बात करते हैं जो सबसे बड़ा और एक major update है वो है यहाँ पर journal app का एक नई app आपको देखने को मिल जाएगी इस update में जिसका नाम है journal जिब आप इसको open करेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह से interface आएगा आप इसको पढ़ लेजिए welcome to general continue करेंगे उसके बाद कु everyday moments आप दिन बर क्या करते हो उससे related आप कुछ लिखना चाहते हो जैसे हम अपने एक diary maintain करते थे जब phones नहीं थे हम वहाँ फला ने दिन इस date को वहाँ गए थे उस दिन वहाँ देखे थे एक तरीके कि मैं इसको diary ही बोलना चाहूंगा तो यहाँ पर यह smart diary होग एक तरीके से क्योंकि आपको यह आपको suggest कर देगी कि आप क्या लिख सकते हो यहाँ पर आप जो है सब चीजों को अगर आप करना चाहते हो एक्टिव कुछ diary maintain करते हैं कुछ बुलोग तो उनके लिए यह मेरे हिसाब से काफी सही चीज हो सकती है बाकी मेरे काम की नहीं है और इतना time होत है जो कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हम जाएंगे अपना privacy and security में उसके बाद यहाँ पर हम जाएंगे journaling suggestions में तो यहाँ पर आपको काफी सारी चीज़े जो है मिल जाएंगे turn of all करके जो अपने हिसाब से इसको customize कर सकते हो और clear history भी कर सकते हो यह काफी काम की भी आप हो सकते हैं उन users के लिए जो अपना diary maintain में करा करते हैं सो उसे साब से काफी सही है और धीरे धीरे नेने फीचर जो है वो आने वाले हैं सो आप लोग प्लीज इस वीडियो को लाइक करे हो चनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि अभी बहुत सारे नेने फीचर इस आए उवEe ieटिंग का क्या Sarlos ne है अभी बिल्कुल ना के वराबर हो गए यह मारे फोन में जो ऑले बलुकुल बहूत ही कम हो चुकि आफ़ोन थर्टीन में और सेकेंड चीज भे आइफोन की पर्फॉर्मेंस का क्या S לחmaster न है तो यहां पर परफॉर्मेंस को मैं आपको प्रूर् और मल्टी कोर था 5,317 वहीं पर अगर मैं बात करूंगा इस जो है आज की तो आप लोग देख सकते हो सिंगल कोर निकल के आए है 2242 और मल्टी को निकल के आए है 5,399 तो थोड़ा सा बढ़के ही मिला है तो परफॉर्मेंस बहुत ही ना के बाराबर चेंज हो यह थोड़ा सा उपर नीचे हुआ है इवन थोड़ा सा इसमें बढ़ा है बट यहाँ पर अगर मैं बात करूंग जीपी यू स्कोर्स की तो यहाँ पर थोड़ा सा कम हो गया है उसमें मैंने आपको बताया था कि आईफोन 13 में टोटल बैटरी बैकप कितना मिल सकता है वो आप लोग वीडियो जो जाके देख लिएगा कल ही मैंने अपलोड करी थी और यहाँ पर गाईज आब इसमें हम चेकाउट करने वाले हैं आईवेस 17.2 का जो अपडेट है इसमें बैटरी बैकप कितना है क्योंकि मैंने अभी इंस्टॉल किया है तो मुझे नहीं पता है बट अभी दो गंटे पहले इसमें मैंने 100% चार्ज किया था और अभी इसमें है 95% तो दो गंटे में 5% बैटरी जो ड्रॉप हुई है बैकन को जरूर अन रखेगा ताकि जब मैं वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुँच जाए तो गईज यही था अपडेट का वीडियो आइफोन 13 के लिए मेरे अगर आपको यह वीडियो पसंदा तो वीडियो को लागी जरूर करना और गईज यही था वीडियो मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में और अगर आपके मैंड में कोई सवाल है आइफोन 13 मतलब आइफोन 13 से रिलेटट कोई और वीडियो देखना चाहते हो तो इसके बारे में नीचे कॉमेंट कर दीजे मैं उस पर भी हुँआ है